तुमको बहुत देर से देख रहे हैं, Subscribe नहीं कर रहे हो। Subscribe करो Dj Rock चैनल को और बेल आइकन को दबाओ डीजे की जानकारी सबसे पहले देखने के लिए।
तो भाई लोग आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्ट्रेंजर के PBT701 Amplifier के बारे में, जो कि है 700 वाट का एम्पलीफायर, सिंगल चैनल एम्पलीफायर है, जो कि Booster Amplifier है। सो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या इस एम्पलीफायर में 800 वाट का दो बॉक्स चलाना सही रहेगा या फिर हम कह सकते हैं दो टॉप चलाना सही रहेगा। और यहाँ पर जो इसका लोड है 800 वाट का दो टॉप, मतलब कुल मिला के 1600 वाट का लोड बन जाता है। और आपने थंबनेल में भी देखा होगा कि यहाँ पर 800 वाट 800 वाट का दो टॉप चल रहा है, इस टाइप से यहाँ पर थंबनेल मैंने लगाया है वीडियो में। तो यहाँ पर हम बात करेंगे स्ट्रेंजर का 701 Amplifier के बारे में, जो कि है 700 वाट का एम्पलीफायर। तो क्या हम यहाँ पर 800 वाट का दो टॉप इसमें चला सकते हैं, कैसे हम कनेक्शन करेंगे, जो हम इसको अगर हम चलाते हैं तो इसमें कैसे कनेक्शन करेंगे, ये सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखिए, अगर आप चलाते हो तो यहाँ पर पहले कमेंट आप देख सकते हो, पहले भाई का कमेंट है या फिर जो भी कमेंट है आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मेरा एम्पलीफायर बहुत स्पीकर जला रहा है, कम वॉल्यूम में चलाने के बाद भी स्पीकर जल रहा है। एंड नीचे मेरा रिप्लाई आप देख सकते हो कौन सा एम्पलीफायर है और कितने वाट का कितने स्पीकर चला रहे हैं। सो नीचे आप एक और रिप्लाई देख सकते हो, Stranger PBT701 है और 400 400 वाट के दो टॉप है, मतलब 400 वाट के डुअल टॉप है, लेकिन मेरे को लगा कि 400 वाट का एक टॉप है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, फिर मेरा एक रिप्लाई गया है, 400 वाट का एक टॉप है ना, आप कितने ओम्स पे चलाते हैं दो टॉप को। सो नीचे आप रिप्लाई देख सकते हो, एक टॉप 800 वाट का है, दो टॉप मिलाकर के 1600 वाट बन जाता है। और इनका जो कनेक्शन है वो आप देख सकते हो, 4 ओम पर चलाता हूँ। सो दो टॉप को ये 4 ओम पर चलाते हैं। तो पहली बात तो यह है कि दो टॉप अगर आप चलाते हो, चार स्पीकर चलाते हो, जो कि 8 ओम्स के पर स्पीकर होते हैं, अगर आपके बॉक्स में जो है पैरेलल कनेक्शन होंगे तो आपको 4 ओम्स में नहीं चलाना है, 2 ओम्स में चलाना है, कॉमन और 2 ओम्स में आपको कनेक्शन करना है, तो वो आपका कनेक्शन जो है काफ़ी अच्छा हो जाता है और मैचिंग हो जाता है। पर जो आपका लोड जो बन रहा है 1600 वाट का, ये क्या काफ़ी ज़्यादा बन रहा है। तो इस प्रकार से आप अगर चलाते हो तो आपका जो है स्पीकर डैमेज होता है और जो वॉइस कॉइल है वो ज़्यादातर जो है ऊपर नीचे अप डाउन नहीं हो पाता है, अच्छे से खेल नहीं पाता है। इस वजह से यहाँ पर आपका जो है स्पीकर का जो कॉइल होता है वो गर्म होकर के जल जाता है। तो ये आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि किसी भी एम्पलीफायर पे आप मैक्सिमम मैक्सिमम लोड डालिए, ज़्यादा ओवरलोड मत डालिए, नहीं तो आपका स्पीकर जलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। प्लस यहाँ पर रॉन्ग कनेक्शन आप करते हो तो ज़्यादा चांसेस होते हैं, नहीं तो ओवरलोड चलाने में उतना ज़्यादा मतलब ज़्यादा जल्दी नहीं जलता है।
और यहाँ पर जो कनेक्शन आपका है फोर ओम्स के ऊपर आप चला रहे हो दो टॉप को, सो यहाँ पर जो कनेक्शन है ये आपका रॉन्ग कनेक्शन है। आप उसको चलाइए 800 वाट का जो आपका दो टॉप है, 400 वाट का डुअल टॉप आप दो टॉप चला रहे हो तो आप उसको कॉमन और टू ओम्स में लगाइए, ना कि फोर ओम्स में। आप टू ओम्स में उसको कनेक्शन करिए, आपका स्पीकर का जो वॉइस कॉइल है वो नहीं जलेगा, ये गारंटी के साथ मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि अगर आप ज़्यादा लंबे समय तक चलाते हो और ज़्यादा साउंड में चलाते हो, जैसे कि क्लिपिंग तक जाते हो, क्योंकि आपको साउंड तो कम मिलेगा ही मिलेगा, तो आप क्या करोगे कि साउंड ज़्यादा पाने के लिए आप वॉल्यूम को ज़्यादा इंक्रीज़ करोगे, तो यहाँ पर आपका जो वॉइस कॉइल है वो धीरे धीरे डैमेज होगा। हाँ, यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एक बार, दो बार, तीन बार, मतलब चार पाँच प्रोग्राम में हो सकता है नहीं जलेगा, लेकिन जो इस स्पीकर का जो आपका कॉइल रहेगा वो धीरे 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 करके डैमेज होगा, फिर एक बार ही वो जल जाएगा, मतलब कि जलेगा नहीं, वो कह सकते हैं हम डैमेज हो जाएगा। आप जब स्पीकर को जो आप उसमें कॉइल चेंज करवाओगे तो उसका कॉइल आप देखिएगा वो पूरा जला हुआ नहीं रहेगा, मतलब पूरा काला नहीं रहेगा, कहीं कहीं बस रहेगा आपका काला बस, मतलब पूरा वो इस कॉइल का जो उसका तार रहता है वो नहीं जलेगा। तो ये होता है कम लोड, मतलब ज़्यादा लोड डालने के ऊपर में आपका वो कॉइल जलने का चांसेस ज़्यादा होते हैं, और कनेक्शन रॉन्ग भी होता है तो भी स्पीकर जलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। सो आपको इस वीडियो के थ्रू आपको यही बताना चाहता था कि अगर आपके पास ऐसा एम्पलीफायर है या आप ज़्यादा लोड डालते हो तो ओम्स मैचिंग करो ही करो, और हो सकता है तो मैक्सिमम लोड डालिए। जैसे कि स्ट्रेंजर का जो PBT701 Amplifier है, इसमें आप 1000 या फिर लगभग मिनिमम 1100 वाट तक आप लोड डाल सकते हो, काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था, बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं। अगर आप अभी तक चैनल में नए हैं तो नीचे जाकर Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।